आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही कॉमन चीज़ के बारे में जो most of the cataract patients जिनका सर्जरी हुआ है, मोतियाबिंद ऑपरेशन करके लेंस डाला हुआ है, उनको ये प्रॉब्लम आ सकती है, वो है floaters. क्या मोतियाबिंद ऑपरेशन के बाद आपको floaters आए हैं? तो आइए जानें इसी के बारे में। नमस्ते, मैं हूं Dr Sumeet Agrawal और आप देख रहे हैं EyeHealthForYou, जहां आपको मिलती है एकदम सिंपल लैंग्वेज में आंखों से जुड़ी सारी जानकारी। cataract surgery वर्ल्ड की one of the most successful और मोस्ट सेफ सर्जरी मानी गई है। एक एक्सपर्ट कैटरैक्ट सर्जन 8 से 10 मिनट में cataract surgery को कंप्लीट कर सकता है। cataract यानी एज के साथ में हमारा जो लेंस है आँख का वो वाइट होने लगता है, सफ़ेद होने लगता है, तो उसे रिमूव करके एक आर्टिफिशियल लेंस डाल दिया जाता है जो लाइफ लॉन्ग आपको एक अच्छी रोशनी दे सकता है। तो cataract surgery में यूजुअली तो ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, बट काफ़ी पेशेंट्स को cataract surgery के बाद eye floaters दिखने शुरू हो जाते हैं। eye floaters क्या होते हैं? बेसिकली ये हमारी नज़र में कुछ स्पॉट्स के फॉर्म में या धागे या गुच्छे अलग-अलग शेप के फॉर्म में कुछ चीज़ें, आकृतियाँ तैरती हुई, फ्लोट करती हुई दिखाई देने लगती हैं। ये होते हैं eye floaters. Eye floaters बनते कहाँ हैं? eye floaters एक्चुअली लेंस के पीछे विट्रस जेल पाया जाता है आँख में। ये जेल एक यंग एज में गाढ़े फॉर्म में होता है, थिक होता है और विथ एज ये लिक्विफाई होता जाता है और इसके अंदर प्रोटीन के डिपॉजिट्स बनते जाते हैं। तो एज के साथ साथ floaters का बनना एक नॉर्मल चीज़ है। जैसे कि बाल सफ़ेद होते हैं, झुर्रियाँ पड़ती हैं, वैसे ही floaters भी आँख में एक एज रिलेटेड चीज़ होती है। ये एक डिजीज़ नहीं है, ये एक एज रिलेटेड प्रोसेस है। अब cataract surgery के बाद floaters जिन लोगों को दिख रहे हैं उसके मेनली दो कारण हो सकते हैं। एक रीज़न तो होता है कि floaters ऑलरेडी पहले से ही cataract surgery के पहले से ही आँख के अंदर बने हुए हों, बट क्योंकि cataract की वजह से आँख के अंदर जो लाइट जा रही है वो कम हो जाती है, क्योंकि cataract बेसिकली वाइट होते हैं, तो उससे वो लाइट को ब्लॉक करते हैं, अंदर लाइट कम जाती है, तो अंदर की जो लाइट कम जाने की वजह से जो लाइट का फैलना है, जिसकी वजह से floaters हमें दिखाई देते हैं। Floaters बेसिकली लाइट को ब्लॉक करके जो पर्दे के ऊपर शैडो बनती है उसकी वजह से दिखाई देते हैं। तो अगर लाइट ही कम जा रही है मोतियाबिंद की वजह से, cataract की वजह से, तो floaters भी हमें ऐसे नहीं दिखाई देते हैं। जब हम cataract surgery करके इस ओपेक लेंस को हटा के एक क्लियर आर्टिफिशियल लेंस डाल देते हैं, तब आँख के अंदर नॉर्मल तरह से लाइट जाने लगती है। तो ये पहले से जो floaters हैं, जो पहले नहीं दिख रहे थे, वो अब दिखने लगते हैं। ये मोस्ट कॉमन एक रीज़न है cataract surgery के बाद floaters दिखने का। बहुत सारे पेशेंट्स बहुत ऐसे परेशान हो जाते हैं कभी-कभी कि मोतियाबिंद ऑपरेशन के बाद मुझे ये चीज़, नई चीज़ें दिखने लगी हैं, ये क्या है। तो ये बिल्कुल भी चिंता की बात नहीं है। ये floaters धीरे-धीरे विद टाइम नीचे सेटल हो जाते हैं। ऑन एन एवरेज अगर 60 प्लस एज है और cataract surgery के बाद floaters आए हैं तो थ्री टू सिक्स मंथ्स में 90% लोगों में floaters चले जाते हैं। किसी किसी में ज़्यादा टाइम लग सकता है, साल दो साल, बट अल्टीमेटली ये floaters रिड्यूस हो जाते हैं। एक सेकेंड इसका कारण हो सकता है कि cataract surgery जब परफॉर्म करते हैं तो उस दौरान आपके अंदर काफ़ी सारे प्रेशर चेंजेस आते हैं। प्रेशर चेंजेस मतलब जो हम फ्लूइड यूज़ करते हैं उसकी वजह से आँख कंप्रेस और एक्सपैंड होती है। सो, इस प्रोसेस की वजह से जो पीछे का विट्रस जेल है, जो पर्दे से नॉर्मली अटैच रहता है, ये पर्दे से सेपरेट हो सकता है। इसे हम पोस्टीरियर विट्रस डिटैचमेंट कहते हैं। ये, ये भी एक नॉर्मल एज रिलेटेड चीज़ ही है। अराउंड 50 की एज पे ये स्टार्ट हो जाती है और अराउंड 60 टू 65 की एज में 90% लोगों में ये चीज़ कंप्लीट हो जाती है। कंप्लीट माने ये जो विट्रस जेल है retina की सतह से पूरी तरह से सेपरेट हो जाता है और वो फिर झूलने लगता है, लटकने लगता है retina के सामने। ये भी पर्दे के ऊपर एक शैडो बनाते हैं और इससे भी floaters दिखाई दे सकते हैं। अब ये जो एक नॉर्मल एज रिलेटेड प्रोसेस है, cataract surgery के बाद ये थोड़ा सा फास्ट हो जाता है और हो सकता है cataract surgery के कभी-कभी इमीडिएटली बाद या फिर तीन से छः महीने के बाद ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाए और वो आपको नए floaters के फॉर्म में दिखाई दे। तो ये भी बिल्कुल चिंता की बात नहीं है। आ, बस अगर नए floaters बने हैं तो आ, उस टाइम पे हमें एक retina का चेकअप कराना ज़रूरी रहता है, क्योंकि जब भी नए floaters बनते हैं तो एक चांस रहता है कि retina में कहीं वीकनेस आई हो। उस वीकनेस को टाइम से चेक करके अगर हम ट्रीट कर देंगे तो फिर आगे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो cataract surgery के बाद floaters एक आम बात है, बहुत कॉमन चीज़ है और मेनली दो रीज़न इसके मैंने आपको बताया, या तो floaters पहले से हो सकते हैं या फिर पीवीडी प्रोसेस होने की वजह से नए floaters आपको दिखाई दे रहे हो। दोनों ही चीज़ें चिंता वाली बात नहीं है। दोनों ही केस में बस एक retina चेकअप की ज़रूरत होती है और retina अगर आपका बिल्कुल ठीक है तो बिल्कुल भी चिंता की बात नहीं है। ये floaters अपने आप धीरे-धीरे कम होते जाएंगे। तीन से छः महीने में जैसे मैंने बोला 90% लोगों में floaters चले जाते हैं, किसी किसी में थोड़ा ज़्यादा टाइम भी लग सकता है। तो ये मैंने आप ब्रीफली बताया मोतियाबिंद के बाद floaters बनने के बारे में। उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा हुआ होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें अपने आँखों से रिलेटेड सारे सवाल, ताकि मैं दे सकूँ उनके जवाब। अच्छा देखिए, अच्छे से देखिए। धन्यवाद और नमस्ते।